टेस्टीम के कप्तान विराट कोली लोगों के दिल से डर निकालने के लिए एक नए अभियान से जुड़े हैं रोयल चैलेंज स्पोर्ट्स ट्रिंग ने इस अभियान की शुरुवात की है इस अभियान का मकसद लोगों के दिल से डर को खत्म कर आगे आकर अपनी जिन्दगी जीने का संदेश देना है इस अभियान के तहट भाते टेस्टीम के कप्तान विराट कोली ने एक खुला खतलिक कर अगर आप बोल्ड नहीं खेलेंगे तो कभी न जान पाएंगे का संदेश अपने फैंस को देने की कौशिस की है इस अभियान में विराट कोली लोगों को अपने दिल की बात सुनने के लिए प्रेरित कर रहू है ये अभियान उन लोगों को प्रेरीद करने के लिए है जो सामाजिक कलंग, असफलता, आदी के डर से बाहर नहीं आते हैं भारते कप्तान ने एक खुले खत में कहा है जब मैं परंपरा के विपरीद कोई फैसला करता हूँ तो मुझे नहीं पता होता है कि ये सही होगा या नहीं, मुझे नहीं पता होता है कि मैं सफल होंगा या नहीं हाल ही मैं ICC की वंडे टीम के कप्तान चुने गए कोली ने कहा मुझे एक बात पता होती है कि चाहे ये कितना भी बोल्ड या डरावना लगे लेकिन जब समय आता है तो मुझे ये कदम उठाना पड़ता है मुझे अपने डर को त्याक कर कदम उठाना पड़ता है जैसा कि दो साल पहले एडिलेट टेस्ट में मैंने किया कोहली ने 2014 में खेले गए एडिलेट टेस्ट मैच का उधारन देते हुए कहा उस्ट्रेलिया के खिलाफ ड्रोस संदुष्ट होने की जगा हमने जीतने की कोशिश की और हार गए उस दिन हम इतिहास बदल सकते थे लेकिन ऐसा नहीं हुआ लेकिन क्या मुझे उस कदम पर पच्चतावा है बिलकुल भी नहीं सच्चा ये है कि अगर मेरे सामने फिर वैसी स्थिदी आएगी तो फिर से मैं वही करूँगा और ऐसा सिर्फ क्रिकेट में नहीं होगा मेरा विश्वास करें किसी भी फैसले को ना करने के पच्चतावे के साथ जीने से अच्छा है कि आप उस साहसी फैसले के परिनाम के साथ जीने कोहली ने नए साल में अपने फैंस को मंत्र भी दिया और कहा कि आप सिर्फ अपने दिल की बात सुने कोहली ने कहा नए साल के लिए मेरा मंत्र है मैं वही करूँगा जो मैं हमेशा करता आया हूँ मैं अपने दिल की बात सुनूँगा अपने पैसले करूँगा क्योंकि किसे पता कल हम कौन से मंजिल कौन से मुकान पाएंगे पर एक बात जरूर है अगर बोल्ड नहीं खेलेंगे तो कभी न जान पाएंगे आपको बता दें कि विराट कोहली के नेतरतों में टीम इंडिया इंडियनों शांदार प्रदेशन कर रही है और विराट कोहली भी इस वक्त धासू फॉब में है एनमेफ निउस की रिपोर्ट